studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जिस बात का डर था अब वही होते जा रहा है। देखिए आपको याद होगा कि ईरान ने साफ-साफ वार्निंग दे दी थी कि अगर इजराइल गाजा पट्टी में ग्राउंड इन्वेजन करेगा तो ये जो वॉर है वो बहुत बड़ा होने वाला है। तो एक्चुअली क्या हुआ है आपको पता है, पिछले तीन चार दिनों से इजराइल ने ऑलरेडी ग्राउंड इन्वेजन स्टार्ट कर दिया है गाजा पट्टी में, और इसी को देखते हुए अब क्या कर रहा है ईरान जो है अपने प्रॉक्सीज के माध्यम से इजराइल के ऊपर हमला कर रहा है चारों तरफ से, एक तरह से आप कह सकते हो। जैसे कि यहां पर अब लेटेस्ट खबर आई है कि Yemen, Yemen का काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस है ईरान के साथ, क्योंकि Yemen में जो रेबल्स रहते हैं जिनको Houthis रेबल कहा जाता है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा वीडियो के अंदर कौन होते हैं Houthis, तो उनका काफी अच्छा रिलेशन है ईरान के साथ। तो कहीं ना कहीं बताया जा रहा है कि ईरान जो है Houthis के माध्यम से अब इजराइल के ऊपर डायरेक्ट अटैक कर रहा है। आप सोच के देखिए कहां पर Yemen है और कहां इजराइल है, और बीच में इतना बड़ा सऊदी अरब आता है, रेड सी आता है, और ये आप खबर देख सकते हो, Yemen's Houthis enter war with missile strike. लेकिन इस पूरे वॉर में सऊदी अरब को काफी ज्यादा चिंता हो गई है, वो भी मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, काफी कुछ जानने को आपको मिलेगा, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो स्टडी आईक्यू का तीन लाइव बैचेस दोस्तों वो अवेलेबल है, दैट इज प्योर इंग्लिश में, प्योर हिंदी और इंग्लिश बैच, जो भी आप लेना चाहते हो, जिसके अंदर प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक, मेंस वगैरह सारी तैयारी कराई जाएगी, पर्सनल मेंटरशिप आपको दिया जाएगा, सबसे कम दाम पर आपको ये मिल जाएगा by using the code ANKITLIVE. ये कोड इस्तेमाल करके आप इसको अवेल कर पाएंगे, चाहे वो कोई भी बैच हो, ऑप्शनल के बैचेज ही क्यों ना हो। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए Yemen के अंदर जैसा मैं आपको कह रहा था हौती रेबल्स रहते हैं यहां पर। जैसा कि ये Yemen आप देख रहे हो, इसमें बेसिकली क्या है कि बड़ा जो एरिया है, स्पेशली जो इसका कैपिटल है सना, यहां पर आपको देखने को मिलेगा, वहां पर भी बहुत सारा एरिया जो है वो इस समय हौती रेबल्स के अंडर में है। तो उन्होंने कल ऑफिशियली अनाउंस कर दिया, कल थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को ऑफिशियली अनाउंस कर दिया कि वो इजराइल हमास वॉर में कूद रहे हैं। और बेसिकली उन्होंने क्या किया है कि इजराइल के ऊपर टारगेट किया है बाय लॉन्चिंग मिसाइल्स हो गए, ड्रोन्स हो गए, उसके माध्यम से उन्होंने अपनी एंट्री जो है एक तरह से ऑफिशियली डिक्लेयर कर दी है। अब ये सारा डेवलपमेंट तब आया एक्चुअली जब इजराइल की मिलिट्री ने इन्फॉर्म किया दुनिया को कि यहां पर एरियल टारगेट्स को शॉट डाउन किया गया है। रेड सिटी में एक शहर है, बेसिकली मैं आपको थोड़ा सा और मैप में दिखाता हूं। ये इजराइल का जो मैप आप देख रहे हो, इसका एकदम सदर्न वाला पार्ट यहां पर, जैसा कि आप देख ही रहे हो, ये रेड सी हो गया। रेड सी के और आगे जाओगे तो आपको पता है इजिप्ट का यहां पर सुएज कनाल आ जाता है, लेकिन इसके राइट साइड में आप जाओगे यहां पर तो यहां पर है गल्फ ऑफ अकाबा। अगेन ये जूम इन करके आप देख सकते हो, ये है इजराइल, और इजराइल का जो सबसे सदर्न साइड वाला जो शहर है इसको कहा जाता है एलट। ये जो आप देख रहे हो ना, ये है आपका शहर एलट, और ये एकदम नीचे के साइड में है और इसकी लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। जैसे कि मैं आपको कह रहा था रेड सी हो गया, यहां से इस साइड आ जाओ, आ जाओगे तो यहां पर सुएज कनाल आ जाएगा, लेकिन राइट वर्ड साइड जाओगे तो यह है आपका गल्फ ऑफ अकाबा और ये है इसराइल का। इसराइल का बहुत छोटा सा एरिया ये रेड सी के साथ भी जुड़ता है, जैसा कि आप देख सकते हो। यहां पर जॉर्डन है, जॉर्डन का ये पोर्ट है आपका जिसको अकाबा पोर्ट कहा जाता है, और वैसे ही इसराइल का भी पोर्ट है दैट इज एलेट, ठीक है। और यहीं पर बताया जा रहा है कि एलट के पहले ही जो Yemen है ना, उन्होंने यहां पर मिसाइल लॉन्च किया था और वो बेसिकली आपका गल्फ ऑफ अकाबा की तरफ पहुंच रहा था, लेकिन उसके पहले ही यहां पर जो इजराइल है उन्होंने अपना डिफेंस सिस्टम को लॉन्च किया और Yemen के उस मिसाइल को मार गिराया है। इनफैक्ट मैं आपको दिखाता हूं, ये जो आप देख रहे हो ये है आपका इजराइल का एरो एयर डिफेंस सिस्टम। तो इजराइल ने यहां पर यह बताया कि इस एरो एयर डिफेंस सिस्टम के माध्यम से Yemen का जो मिसाइल था उसको हमने पहले ही मार गिराया, वो इजराइल के एयर स्पेस में नहीं पहुंचा था, उसको पहले ही हमने खत्म कर दिया। वैसे तो यूजुअली आप आयरन डोम के, आ, के बारे में सुनते हो, इजराइल के पास है, लेकिन वो आपका शॉर्ट रेंज के लिए होता है, लेकिन ये वाला जो एरो डिफेंस सिस्टम है ये आपका लॉन्ग रेंज के लिए है, जो कि इजराइल ने यहां पर एक्टिवेट कर दिया था। अब ये जो भी कुछ हो रहा है इसका सबसे पहले सिग्निफिकेंस क्या है वो हम देख लेते हैं। देखो, Houthis का इस वॉर में एंटर करना ये एक प्रकार से लंबे समय से एंटिसिपेट किया जा रहा था, क्योंकि Houthis यहां पर इजराइल के खिलाफ हैं, आपको समझना है, इजराइल के खिलाफ हैं, वो यूएस के खिलाफ हैं, सऊदी के भी खिलाफ हैं, लेकिन यहां पर पैलेस्टीन को लेकर जो है वो Houthis उनके साथ हैं। और क्योंकि आपको मैं पहले भी बोल रहा था कि Houthis और ईरान ये इनका काफी अच्छा दोस्ती अगर आप देखोगे, और इसी की वजह से क्योंकि ईरान खिलाफ है इजराइल के और Houthis भी यहां पर इसी की वजह से जो गाजा स्ट्रिप में रह रहे लोग हैं, जो हमास हैं, उनको एक तरह से सपोर्ट करते हैं। इनफैक्ट यहां पर जो प्राइम मिनिस्टर हैं इजराइल के बेंजामिन नेतन्याहू, उन्होंने कल ही यहां पर आई थिंक कल या परसों ये चीज अनाउंस किया कि जिस तरीके से अब यहां पर जो Houthis एंटर कर रहे हैं ये बहुत ज्यादा डेंजरस हो सकता है। यहां पर उन्होंने कहा कि Iran hopes to use Iraq, Syria, Lebanon, Yemen, मतलब कि ईरान जो है एक तरह से इन सभी देशों के माध्यम से प्रॉक्सीज को एक्टिवेट कर रहा है और इजराइल के खिलाफ यहां पर वॉर लॉन्च कर रहा है, और इसकी वजह से ये जो वॉर है वो बहुत ज्यादा डेंजर हो सकता है, ऐसा नेतन्याहू का कहना था। वैसे अगर आप देखोगे तो Houthis के पास जो वेपन है वो ऐसा नहीं है कि वो इजराइल को कोई बहुत नुकसान पहुंचा पाएंगे, क्योंकि जब भी वो Houthis यहां पर मिसाइल्स लॉन्च करेंगे तो इजराइल के पास वो टेक्नोलॉजी है, वो डिफेंस सिस्टम है कि Houthis के मिसाइल सिस्टम को वो रोक सकें। लेकिन अगेन क्योंकि Houthis का लगातार मिसाइल लॉन्च करना, अब क्या होगा ना कि इजराइल का अगर आप देखोगे, इजराइल के ऊपर चारों तरफ से अगर मिसाइल्स आने लग जाएं हर तरफ से, तो भले ही इजराइल के पास टेक्नोलॉजी हो लेकिन उनका भी डिफेंस सिस्टम ओवरवेल्म्ड हो जाएगा, बहुत ज्यादा उसके ऊपर प्रेशर पड़ेगा और उसी प्रेशर के चक्कर में हो सकता है कि यहां पर इजराइल को नुकसान हो जाए। क्योंकि याद होगा आपको सेवेंथ ऑफ अक्टूबर को यही हुआ था, हमास ने जिस तरह से अचानक से इतने सारे मिसाइल्स लॉन्च कर दिए थे जिसकी वजह से आयरन डोम का सिस्टम भी ओवरवेल्म हो गया था, जो कि उसको वो ट्रेस नहीं कर पाया। और यहां पर अगर हम बात करें Houthis का ईरान के साथ क्या लिंक है, मैं आपको बता दूं, पिछले कई वर्षों से अगर आप देखोगे तो ईरान और सऊदी अरब में आपको पता ही है यहां पर काफी ज्यादा मतभेद है। तो ईरान क्या करता है, एक तरह से Houthis के माध्यम से, मतलब Yemen में रह रहे जो Houthis हैं यहां पर उनके माध्यम से एक तरह से सऊदी अरब के ऊपर काफी सारा जो अटैक है वो लॉन्च करता है। इनफैक्ट मुझे याद है शायद एक दो साल पहले हमने कई वीडियोस बनाए थे Houthis से रिलेटेड और बताया था कि कैसे Houthis ने सऊदी अरब की जो ऑयल डिपो है वहां पर मिसाइल अटैक किया था। इनफैक्ट सिर्फ वही नहीं, यहां पर जो यूएई आप देख रहे हो यहां पर भी मिसाइल अटैक लॉन्च किया था। तो लंबे समय से सऊदी अरब, क्योंकि सऊदी अरब सुन्नी मुस्लिम कंट्री आपको पता है, और Houthis basically they are Shias, वो भी मैं आपको आगे उनकी हिस्ट्री बताऊंगा। तो दोनों के बीच में अगेन काफी मतभेद हो जाते हैं। सऊदी अरब यहां पर अपना प्रेशर डालना चाहता है, लेकिन जो Houthis है उनका कहना है कि नहीं, हम चाहते हैं कि Yemen के अंदर जो शिया हैं उनका रूल हो एक तरह से। तो इसी की वजह से दोनों के बीच में काफी ज्यादा वॉर चल रहा है। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, Houthis का जो स्लोगन है ना वो है death to America, death to Israel, curse the Jews and victory to Islam. तो इस इस जो जो उनका स्लोगन है उसी से आपको पता चल जाएगा कि क्यों आखिरकार Yemen जो है वो इसराइल के खिलाफ है। और Houthis ने, जैसा मैंने आपको बोला, उन्होंने कई सारे इंस्टॉलेशंस पर सऊदी अरबिया और और जो यूएई हो गया उनके इंस्टॉलेशंस पर अटैक किया है। अब मैं आता हूं Houthis के ऊपर कि ये हैं कौन। देखो बेसिकली they are Shias, ठीक है, ये तो आपको समझ में आ गया। और शिया आपको पता है पूरे मुस्लिम कम्युनिटी में अगर आप देखोगे तो शिया जो मुस्लिम्स हैं दे आर माइनॉरिटी, लेकिन Houthis basically they are further minorities in Shiites, मतलब कि शिया के अंदर भी अलग अलग कम्युनिटी हैं। तो Houthis आर बेसिकली जैदीज, तो जैदी कम्युनिटी से वो बिलोंग करते हैं and Zaidi community basically Shia के अंदर फर्दर यहां पर आपको माइनॉरिटी देखने को मिलेगी। तो भले ही Houthis यहां पर शियाइट्स हैं, लेकिन they are different from Shias in Iran and Iraq. Iran और इराक में जो शियाज आपको देखने को मिलेंगे उससे थोड़ा सा डिफरेंट ये शियाज हैं, शिया हैं, ठीक है, जैदीज। तो जैदीज इनफैक्ट मैं आपको बता दूं वो पहले Yemen के नदर्न साइड में काफी पावरफुल फोर्स हुआ करती थी, लेकिन क्या हुआ 1962-70 में जो Yemen है, ये अगेन आप Yemen देख रहे हो, यहां पर एक सिविल वॉर हुआ था और उस सिविल वॉर के दौरान उनका जो पावर है वो काफी घट गया था। क्यों? क्योंकि उसका मेन कारण यह था कि जो सुन्नी आइडियोलॉजी है स्पेशली सऊदी अरब से, उनका काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस Yemen के अंदर आने लग गया और उसी को काउंटर करने के लिए, क्योंकि सुन्नी का प्रोविन जो वजूद है वो काफी बढ़ रहा था धीरे धीरे नाइनटीन एटीज़ के बाद से Yemen के अंदर, इसी को काउंटर करने के लिए क्या होता है फाइनली नाइनटीन नाइंटीज़ में यहां पर एक पर्सन है जिसका नाम है हुसैन बदरुद्दीन अल हौती, उनके द्वारा यहां पर जो हौती है आपका हौती रेबल जिसको आज कहा जाता है, वो फॉर्म किया गया और तब से वो लगातार सऊदी अरब से यहां पर फाइट कर रहे हैं। इनफैक्ट क्या होता है कि 2015 में एक प्रेसिडेंट चुनकर आते हैं, that is Abd Rabbuh Mansur, लेकिन सऊदी रेबल्स ने क्या किया, उनको वहां से हटा दिया Yemen से। और तब से लेकर 2014 से लेकर अभी तक अगर आप देखोगे तो Yemen के ज्यादातर पार्ट्स में, इनफैक्ट पूरा ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हो यहां पर, ज्यादातर ये वाला जो पार्ट है वो आपका हौती रेबल्स के अंडर में है, ठीक है। अब यहां पर एक और चीज आपको मैं बता दूं कि इनके पास काफी प्रोमिनेंट जो लोकेशंस हैं वो देखने को मिलेंगी Houthis के पास, जैसे रेड सी में यहां पर एक इंपॉर्टेंट पोर्ट है वो भी है। इसके अलावा यहां पर माउंटेनियस रीजन है, ये नॉर्थ वाला आप पार्ट देख रहे हो Yemen का, ये काफी माउंटेनियस है। इसकी वजह से क्या होता है, इनको प्रोटेक्शन मिल जाती है सऊदी से। सऊदी अगर कोई भी मिसाइल्स वगैरह लॉन्च करता है तो इतना आसान नहीं है Houthis रेबल्स को मारना, क्योंकि यहां पर नेचुरल बैरियर है एक तरह से, तो काफी सारा प्रोटेक्शन है। लेकिन इस पूरे वॉर में, ये जो Yemen ने वॉर लॉन्च किया है इसराइल के ऊपर, इसमें सऊदी अरब को अब क्यों चिंता हो गई है? एक्चुअली एक्चुअली क्या है ना, पिछले एक साल से अगर आप देखोगे तो सऊदी अरब और Yemen में भी, मतलब Houthis में भी काफी आ, मतलब शांति जैसा माहौल आपको देखने को मिलेगा। मतलब कि सऊदी अरब भी अब चाहता है कि वो अपने इकोनॉमी के ऊपर फोकस करे, वॉर में बहुत ज्यादा एंटर ना करे। तो इसी की वजह से सऊदी अरब और Houthis के बीच में भी लंबे समय से बातचीत चल रही है। यूनाइटेड नेशंस के द्वारा भी यहाँ पर कहीं ना कहीं पीस लाने की कोशिश की जा रही है। तो पिछले एक साल से तो यहाँ पर शांति थी ये सऊदी अरब और Houthis के बीच में, लेकिन अब मान लीजिए अब Yemen यहां पर वॉर लॉन्च कर रहा है इसराइल के ऊपर, रॉकेट्स लॉन्च कर रहा है। अब रॉकेट्स भी लॉन्च कर रहा है तो अब कैसे लॉन्च करेगा? मान लो Yemen से कोई रॉकेट इसराइल की तरफ जा रहा है तो वो सऊदी अरब का एरिया होते हुए जाएगा, इसका जो पाथ है वो सऊदी अरब होते हुए जाएगा। तो सऊदी अरब को इससे चिंता होगी कि नहीं होगी? बिल्कुल होगी। तो सऊदी अरब जाएगा, फिर जॉर्डन होते हुए, फिर वो रॉकेट को यहां पर गिराने की कोशिश करेगा। अब बीच में कहीं कुछ हो जाए, रॉकेट फेल हो जाए, कहीं कुछ हो जाए, क्योंकि लंबा रास्ता है, आप देख सकते हैं लगभग 1850 किलोमीटर का ये पूरा पाथ, मतलब Yemen के एकदम नदर्न साइड से ये काफी 2000 किलोमीटर का आपको डिस्टेंस देखने को मिल रहा है। और इसी की वजह से कई सारे जो सऊदी एनालिस्ट हैं उनको अब काफी ज्यादा डर हो गया है, चिंता हो गया है कि क्या ये जो वॉर है, क्योंकि वॉर तो यहां पर हो रहा था इसराइल के अंदर, क्या ये वॉर और बड़ा स्कोप लेने जा रहा है यहां पर, क्या और तेजी से ये फैलता जाएगा? ये काफी चिंता की बात है। और इसराइल के लिए भी काफी चिंता है, जैसा मैंने आपको बताया कि इसराइल पर अगर चारों तरफ से अटैक होने लगता है, क्योंकि ऑलरेडी आपको पता है कि यहां पर जो हिजबुल्लाह है लेबनान, वहां से अटैक हो रहा है, सीरिया की तरफ से अटैक हो रहा है, हमास तो यहां अटैक कर ही रहा है, फिर ये तीसरा फ्रंट भी यहां पर अब खुल गया है एक तरह से। तो देखना होगा अब इसराइल इस चीज को कैसे टैकल करता है। लेकिन चिंता की बात है मिडिल ईस्ट के लिए कि वॉर और स्प्रेड हो गया है ऑलमोस्ट। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो कि इनमें से कौन सा आइलैंड है जो कि Yemen का पार्ट है? इन चारों में से आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।